हाई सुरेंट्स आम दीपक पजूरिया वेलकम तू माय चैनल फोकॉस क्लाशिस इस्टूरेंट्स आजका चुक्रेशन है एक्जम्पल 15 है जिक्टू मैंटरी से एक बहुत इंपॉर्डेंट एक्जम्पल है अकसर ही पूछ लिया जातर बोड़ एक्जम्म है इसके अंदर ब य्यूस करके यह हम लोगों को इंटिटी रूप करने हैं तो लियल्विक प्रूप हो presume जाकरने जारा है हम लोग क्वेस्टन और इसको हम लुग लेफ्ट हैंट साईट से गये जले आएगी तो फूप हो जाएक तो AY poverty लेटएट सब से पहले अब हम लोगों को identity कौन सी यूज़ करनी थी identity जो यूज़ करनी है वो है sec square theta equal to 1 plus 10 square theta अगर सब्लोग sec को देखें तो sec क्या होता है 1 upon cos theta 10 की बात करें तो 10 होता है हम लोगों का sign theta upon cos theta जब इसको sign or cos के terms में break करते हैं अब यहाँ पर जो technometric ratios दे रखें वो sign or cos के terms में वो उन्हें convert करना पड़ेगा अगर यह identity use करनी है तो किसके terms में? psych or 10 के terms में जो कि कब possible है जब कि वो ऐसे combinations हो और ऐसे combinations के अंदर हम लोगों ना देखा कि दौनों ही combinations के अंदर क्या आता है cos नीचे आता है इसका मतलब अगर इनको technometric ratios को इन technometric ratios में convert करना है तो क्या करें? cos theta से divide करता है ठीक है तो numerator और denominator दौनों को क्या कर रहा है? cos theta से divide इसको तब हम लोग क्या लिख सकते है जब sin theta को cos theta से divide करेंगे तो यह क्या बन जाएगा? 10 theta तो लिख देते है 10 theta minus cos को cos से divide किया दू यह बन गया 1 और plus 1 upon cos theta यह बन गया sac theta ठीक है similarly यहाँ भी यह क्या बन गया हम लोगों का 10 theta plus 1 minus sac theta ठीक है अब हम लोग क्या कर रहे है sac theta और 10 theta को ना एक bracket के अंदर रख रहे है 1 को अलग कर देते हैं कोई फरक नहीं पड़ता है ऐसा कर सकते हैं लोग तो क्या हम लोगों ने sac theta पहले रखा then 10 theta एक bracket और यह 1 अलग कर दिया हम लोगों ने upon में as it is so this is for 10 theta plus 1 minus sac theta ठीक है identity को उसी यूज़ करने थी sac square theta equal to 1 plus 10 square theta अभी इसी identity में चाहे हैं तो इसको transpose कर रहे हैं तो क्या लिख सकते हैं इसको तब लिख सकते है sac square theta minus 10 square theta equal to 1 इसी identity की basis के हम लोग यह कह रहे है अब 1 को हम लोग replace कर सकते है किस से cycle square theta minus 10 square theta यही identity यूज़ हो रही है तो यहाँ भी हम लोग क्या कर रहा है इस 1 के place पर हम लोग क्या रखने जा रहे है cycle square theta minus 10 square theta so that यह identity use हो जाएगी ठीक है तो रख देते है cycle square theta minus 10 square theta upon as it is right अभी हम लोग क्या देख रहे है this is looking like what a square minus b square और a square minus b square तो क्या होता है a plus b a minus b change कर देते है उसके times में तब इसको ऐसे ही रखा हम लोगों ने sec theta plus 10 theta in a bracket minus का side ने put किया और इसकी जगे पर क्या रख सकते है तब sec theta plus 10 theta एक bracket के अंदर और sec theta minus 10 theta identity use करी चीक है upon as it is 10 theta plus 1 minus sec theta चीक है अब हम लोग क्या देख रहे है there are two terms यहाँ पर देखे तो sec theta plus 10 theta एक term यह है minus का सायन है और दूसरा term यह है और इन दोनों terms के अंदर क्या common है यह complete bracket means sec theta plus 10 theta यहाँ भी है और sec theta plus 10 theta इस term में भी है क्या करें common ले लेते हैं इसको तो लिया common क्या हो रहे गया sec theta plus 10 theta यह तो common लिया हम लोगों ने तब यहाँ से क्या बचता है 1 यह minus का सायन है put किया sec theta plus 10 theta तो common आ गया तो यहाँ से क्या रहे गया bracket रग देते हैं इसको as it is so this is sec theta minus 10 theta upon sec theta चिक है right अब क्या करें ब्रैकेट ऊपन कर देते हैं तब इसको लिख सकते हैं sec theta plus 10 theta यह है हम लोगों के bracket में और यहाँ bracket open कर रहे हैं 10 theta plus 1 minus sec theta ठीक है इसी चीज़ को systematically रख लेते हैं हम लोग तब क्या कह सकते हैं sec theta plus 10 theta right और इसको यह क्या है हम लोगों का 10 theta पहला रख दिया कोई फर्क नहीं पड़ता 10 theta then 1 रखा positive 1 minus sec theta ठीक है और upon में क्या है upon में as it is यानि 10 theta plus 1 minus sec theta right अब क्या देख रहे हैं this complete bracket and this complete bracket यह जैसे bracket 10 theta plus 1 minus sec theta 10 theta plus 1 minus sec theta तो क्या हो गया इस bracket से complete bracket cancelled right तो क्या रह जाता है हम लोगों के पास sec theta plus 10 theta अब हम लोगों को लेकर यह नहीं चोई है क्या चोई है sec theta minus 10 theta चोई है वो भी denominator में right अब क्या करें sec theta minus 10 theta से हम लोग क्या करें multiply कर रहा है और sec theta minus 10 theta से divide कर रहा है तो कर देते हैं sec theta plus 10 theta already है हम लोगों के पास हम लोगोंने sec theta minus 10 theta से multiply किया और साथ ही क्या कर दिया से डिवाइट कर दिया now this is looking like a plus b and a minus b और a plus b minus b क्या होता है a square minus b square और a के प्लेस पर तो कितना है sec theta तो क्या बन गया sec square theta b के प्लेस पर 10 theta है तो क्या बन गया 10 square theta चीक है अप आन बीचे क्या रहे गया sec theta minus 10 theta right again हम लोग देख रहे है sec square minus 10 square theta second square theta minus 10 square theta again क्या होता है इसी identity का यूज़ करके हम लोग क्या लिख सकते है 1 तो इसके प्लेस पर क्या रख सकते है 1 upon क्या आ गया sec theta minus 10 theta और यही हम लोगों की right hand side है I think students question आपको समझ आग्यों होगा अगर ऐसा है तो please video को like करते है channel को subscribe कर ले और बाकी की videos के लिए आप मेरी playlist में चुले जाए है already मैंने बहुत सारे important questions अपनोच किये है मैं फिर से तो एक नए question के साथ में till then keep learning and thank you for watching this video